प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे यू कहाँ silent hota hai। किसी छात्र ने कमेंट में लिखा था यू कहाँ silent होगा, तो इसे समझने के लिए आपको ध्यान देना होगा। यदि यदि शब्द के अंत में U G H U G H एक साथ आए या यू जी एच टी एक साथ आए, यदि शब्द के अंत में यू जी एच या यू जी एच टी इन दोनों में से कोई भी एक साथ आते हैं तो वहाँ पर यू silent hota hai, अर्थात यू को नहीं पढ़ा जाता। उदाहरण के लिए लिखते हैं laugh, L A U G H. यहाँ पर देखिए U G H, U G H एक साथ आ रहे हैं तो यहाँ पर यू को नहीं पढ़ा जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यू silent hota hai। तो हम इसे पढ़ते हैं लॉप। अब इसका भी एक उदाहरण देखते हैं। इसका उदाहरण लेते हैं हम कॉट। देखिए C A U G H T, तो इसे पढ़ेंगे कॉट। यहाँ पर यू silent है तो इसको नहीं पढ़ा जा रहा है, तो हम इसे पढ़ेंगे कॉट। इस यू के दो नियम हैं, एक नियम ये वाला है, दूसरा नियम को आपको ध्यान देना होगा, वो नियम क्या है। और दोनों नियमों का प्रयोग हर चीज़ों में होता है, हर क्वेश्चंस में होता है या हर मीनिंग में कहाँ पर भी प्रयोग हो सकता है, दोनों का प्रयोग करना ही आवश्यक होता है। देखिए दूसरा नियम है, यदि शब्द के अंत में जी यू ई हो, ध्यान रखिए शब्द के अंत में जी यू ई हो तब भी you silent होता है। यहाँ क्या था, यू जी एच हो तो silent होगा, यू जी एच टी हो तो भी silent होगा। अगर शब्द के अंत में जी यू ई हो तो भी you silent होगा। आपको यहाँ पर एक दो तीन बातें याद रखनी है। तो इसका भी एक उदाहरण लेते हैं, लेते हैं कॉलिंग। देखिए C O L C O double L E A G U और ई, तो इसे पढ़ेंगे कॉलिंग। देखिए ध्यान दीजिए, जी यू ई साथ में आ रहे हैं तो यहाँ पर यू को नहीं पढ़ा जा रहा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर you silent होगा। तो इनके उदाहरण आपको समाज समझ में आ चुके होंगे। एक बार नोट्स में भी देखते हैं। देखिए यू कहाँ silent होता है, अंत में U G H U G H T I तो you silent रहता है। जैसे लॉप, यहाँ पर यू जी एच आ रहा है, थॉट यहाँ पर जी यू जी एच आ रहा है, कॉट यहाँ पर यू जी एच टी आ रहा है। तो आपको पता है यहाँ भी you silent होगा, यहाँ भी you silent होगा, यहाँ भी you silent होगा। अब इसकी दूसरी परिभाषा, अंत में जी यू ई हो तो you silent होता है। जैसे कॉलिंग, यहाँ पर जी यू ई अगर ये आए तो you silent होता है, तो यो शब्द के अंत में आ रहा है तो यहाँ पर you silent है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.